Hello friends, welcome back. आज की वीडियो है Teenagers के लिए। देखिए, ऐसा नहीं कि सिर्फ Teenagers के लिए है, लेकिन क्योंकि टीन एज में क्या होता है, पिंपल्स वगैरह होने स्टार्ट हो जाते हैं और यही वो एज है जब हमें पिंपल्स होने स्टार्ट हो जाते हैं। तो उन लोगों के लिए, Teenagers के लिए, क्योंकि अभी वो बच्चे जो हैं वो ग्रोइंग होते हैं और ऐसे में बहुत कुछ अपने स्किन पे यूज़ नहीं कर सकते, तो ये पूरी तरह से सेफ़ Remedy है। अगर आप टीनेजर हैं और आपको बहुत ज़्यादा पिंपल्स या छोटे-छोटे जो दाने हो जाते हैं उनकी प्रॉब्लम है, तो ये Remedy आपके लिए बहुत अच्छा काम करने वाली है और आपको इसे दिन में दो बार अप्लाई करना है, ठीक है। बहुत सारे तरीके अप-, शेयर करूँगी आपके साथ, तो चलिए देख लेते हैं कि किस तरह से और कैसे करना है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे चाहिएंगे कुछ ग्रीन लीव्स। किस किस चीज़ के चाहिएंगे? नीम के पत्ते यहाँ पे हमें चाहिएंगे और दूसरा हमें चाहिएंगे यहाँ पे तुलसी के पत्ते और थर्ड जो है वो मैंने लिया है पुदीना। पुदीना भी ठंडा होता है, सब लोगों को पता है, तो इक्वल क्वांटिटी में तीनों ही चीज़ों को आपने लेना है, ठीक है। अगर आपके घर के आसपास आपको नीम, पुदीना और तुलसी जो कि हर कहीं मिल ही जाते हैं हमें, ये हैं, तो आप इसको डेली फ्रेश बना के भी लगा सकते हैं। नहीं तो जैसा कि मैं आपको बता रही हूँ ये तरीका भी आप कर सकते हैं। तीनों ही पत्तों को, तीनों ही चीज़ों को इक्वल क्वांटिटी में आपने लेना है और एक मिक्सी के जार में डाल के थोड़ा सा पानी डाल के इसका बहुत अच्छे से बिल्कुल बारीक पेस्ट बना लेना है। हमें यहाँ पे इसका जूस चाहिएगा, ठीक है। तो जैसे ही आपके पास जूस आ जाएगा उसको आपने फ़िल्टर कर लेना है। तो मैं यहाँ पे बात कर रही थी, अगर आपके घर में तुलसी है, आपके घर के आसपास नीम है, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, जिसमें हम, अ, अदरक वगैरह कूटते हैं उसके अंदर दो-दो पत्तों को लेके या चार-चार लीफ को लेके उनको अच्छे से कूट करके और पूरे फेस पे लगा सकते हैं, जो कि अभी आगे आपको दिखाऊंगी और, और भी तरीके शेयर कर रही हूँ कि किस किस तरह से आपको यूज़ कर सकते हैं। तो पूरी वीडियो को ध्यान से देखना, अच्छी लगे तो आपको पता ही है क्या करना है, लाइक कर देना, क्योंकि अब बहुत सारी और वीडियो टीनेजर की स्किन, स्किन केयर के लिए मैं ले, लेकर आने वाली हूँ, ठीक है। तो इस तरह से हमने इसको फ़िल्टर कर लिया है। पूरा जूस अच्छे से निकाल लीजिए, क्योंकि जिन लोगों के पास टाइम नहीं है वो इस Remedy को कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से जूस निकालने के बाद आप क्या कर सकते हैं, इस जूस को रख दीजिए फ्रिज के अंदर और ध्यान रखना कि इसको बंद करके रखना है किसी भी एयर टाइट बॉक्स में। अब आपने क्या करना है, जो अगर आप डेली इसका पेस्ट बनाने वाले हैं या फिर आज के दिन जब आपने बहुत सारा जूस निकाला है उस दिन आपके पास ये जो फ़िल्टर किया हुआ, अ, बचा है ना, इसको हमने वेस्ट नहीं करना है। पूरे फेस पे इस तरह से लगा, लगा लेना है आपको। क्या होगा, इसके अंदर भी आपको पता है कि पूरी तरह से तो हम इसका जूस एक्सट्रैक्ट नहीं कर पाए हैं, तो थोड़ा बहुत इसके अंदर रह जाता है। तो इस तरह से पूरे फेस पे आपने इसने, आपने इसको लगा लेना है। लगाने के बाद जहाँ पे आपको पिंपल्स ज़्यादा हैं तो वहाँ पे कुछ इस तरह से आपने इसको रख देना है। अभी क्योंकि हमने इसका जूस निकाल लिया है, बहुत ज़्यादा जूस इसमें नहीं है, तो थोड़ा सा लगाना आ, मुश्किल तो नहीं कहूँगी मैं, बट थोड़ा सा ये था कि इसको लगाना पड़ रहा था। अगर आप इसका जूस नहीं निकालेंगे तो ईज़िली ये आपके फेस पे स्टिक हो जाएगा, ठीक है। तो जहाँ जहाँ आपको पिंपल है वहाँ पे कुछ इस तरह से बिल्कुल हल्के हाथों से बिल्कुल सॉफ्टली ये काम करना है, ठीक है। तो इस तरह से इसको लगा के छोड़ सकते हैं टेन टू फिफ्टीन मिनट। ये जल्दी से ड्राई नहीं होगा क्योंकि अभी भी इसमें बहुत ज़्यादा जो जूस है वो है, ठीक है। लगा के इसको पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा। ये हमारे पास बना है जो उसका जूस था वो। इस तरह से एक किसी भी एक चीज़ में रख के आप फ्रीज में रख दीजिएगा, इसको एज आइस क्यूब भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से रख सकते हैं आप। इसके बाद जैसे ही आपका जो फेस है वो पंद्रह मिनट के बाद ड्राई हो जाएगा, उसको कुछ इस तरह से रिमूव कर दीजिए और इसके बाद आपने फेस को फेस को पानी से वॉश कर लेना है। बस इतना ही स्टेप करना है, दो बार, कम से कम दो बार आपने इसको ज़रूर करना है क्लीन फेस पे, ठीक है। अब आप क्या कर सकते हैं, अगर ऐसा नहीं करना चाहते तो आप क्या कर सकते हैं, अगर आपने इस जूस को बना के रख लिया है तो जब भी आपको दिन में टाइम मिले, दो बार तीन बार, आप इसको एज अ टोनर कुछ इस तरह से एक कॉटन में डिप करेंगे, कॉटन को उसके अंदर डिप करेंगे और कुछ इस तरह से एज अ टोनर बिल्कुल अच्छे से थिक सा लगा देना है, ठीक है, जैसे कि आपको वीडियो में दिख रहा है। तो कुछ इस तरह से लगाने के बाद आप इसको छोड़ सकते हैं, आपको इसे वॉश करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आपका ड्राई हो जाए एक बार फिर से लगा सकते हैं। अब जितना आपके पास टाइम है उतना आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद अपने फेस को वॉश कर लीजिएगा और वॉश करने के बाद एज अ मॉइस्चराइज़र अगर मैं आपको कहूँ तो सिर्फ और सिर्फ एलोवेरा जेल आप अपने फेस पे यूज़ कर सकते हैं। तो वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना। आने वाली वीडियो में स्किन केयर लेके आने वाली हूँ, तो बने रहना।